चलिए स्टूडेंट्स, अब बिना टाइम वेस्ट किए अपने पैसेज की ओर बढ़ते हैं और पैसेज हमारा नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 76 से। ठीक है, लास्ट पैसेज हमने कल के लेक्चर में किया था, आज इसको फिनिश करते हैं। और हाँ, ये पैसेज थोड़ा दमदार है। ठीक है, तो जो बच्चे एप्लीकेशन पर पढ़ रहे हैं उनको तो पूरा सेट मिल ही रहा है, सारे पेजेस अवेलेबल हैं। और जो बच्चे यूट्यूब के लिए हैं वो स्क्रीनशॉट लो और मेरे कराने से पहले पैसेज को सॉल्व खुद से सॉल्व करके देखो, ताकि तुम्हें पता लगे कि तुम कितने पानी में हो और कितने स्किल्ड हो। ठीक है, चलो ये लो, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, पैसेज की हिंदी आ, करेंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। Then we are going to translate this passage. तो ये हमारा 85 क्वेश्चंस तक होने वाला है। ठीक है, तो लेक्चर को पॉज करके ज़रूर देखना इसको एक बार सॉल्व करके अपने आप। <clears throat> अब हम आगे बढ़ते हैं पहली लाइन के हिंदी मीनिंग के साथ। मेरे हिंदी मीनिंग बताने से पहले अपने आंसर्स मार्क ज़रूर कर लो। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। The Reserve Bank has set a four. Reserve Bank ने सेट किया है क्या? एक एजेंडा सेट किया है, एक लक्ष्य सेट किया है, जिसमें चार कुछ चीज़ें हैं। क्या है? फॉर द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के लिए, जिससे कि वो अपनी ग्रोथ को कुछ कर सके, जिससे कि वो अपनी ग्रोथ को कुछ कर सके। रिपीट रिपीट करता हूँ लाइन को, ध्यान से सुनो। रिजर्व bank ने चार किसी चीज़ का कोई एजेंडा सेट किया है जिससे कि गवर्नमेंट अपनी ग्रोथ को कुछ कर सके। क्या कर सके? दोबारा से तेज़ी से आगे बढ़ा सके, इस तरह का सेंस आ रहा है। तो अगर मैं 77 को पहले देखूं तो किक बैक का मतलब तो वापस ले जाना, ये तो होगा नहीं। मेक का मतलब बनाना नहीं होगा, क्योंकि ग्रोथ तो पहले से होती है, उसको तो आगे बढ़ाना होता है, बनाना नहीं होता। किक स्टार्ट, हाँ, तेज़ी से शुरू करना, दोबारा से इसे तेज़ी से आगे बढ़ाना, ये मीनिंग हो सकता है, तो इसलिए आंसर इसका बी हो जाएगा। तो जिससे कि गवर्नमेंट अपनी ग्रोथ को किक स्टार्ट कर सके, इसे तेज़ी से आगे बढ़ा सके, इसलिए आरबीआई ने क्या किया है, चार किसी चीज़ का एजेंडा इसको दिया है, ठीक है, तय किया है। तो चार स्टेप का, जिसमें चार कदम होंगे, नहीं, यहाँ पर कदम चलने वाली बात नहीं है। चार स्टेज का होगा, जिसमें चार स्टेजेस होंगी, हो सकता है, लेकिन चार पॉइंट जिसमें होंगे। अब एजेंडा जो होता है, या कोई भी एक मैनिफेस्टो या कोई भी एक ऐसा चीज़, कोई पेपर ले लो जिसमें कुछ टारगेट्स हैं, तो उनको हम पॉइंट्स बोलते हैं। तो बहुत बेसिक सा जो सेंस निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है, चार पॉइंट का एजेंडा उन्होंने बताया है, जिसमें चार चीज़ें हमें करनी है। ठीक है, तो चार पॉइंट्स हम इन्हें कह सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, जिससे कि गवर्नमेंट अपनी ग्रोथ को किक स्टार्ट कर सके एंड रिवाइव इन्वेस्टमेंट्स, और इन्वेस्टमेंट्स को रिवाइव कर सके, ताकि इन्वेस्ट इसमें इन्वेस्टमेंट्स और आने लगे लोगों की। इन्हें किस तरह की इकोनॉमी में, अब तुम किस तरह की इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करोगे, उसकी ग्रोथ की कोशिश करोगे, जिस जिसमें परेशानी आ रही हो उसी में तो ये चीज़ें ट्राई करोगे तुम। तो जिसमें परेशानी आ रही हो वो वाला सेंस है यहाँ पर। ठीक है, कैसी इकोनॉमी, स्टटरिंग, स्टटर का मतलब वैसे हकलाना होता है, लेकिन रुक रुक करके आगे बढ़ती हुई हम यहाँ पर सेंस ले सकते हैं। तो इसके आंसर होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ठीक है, स्प्लिंटर यहाँ पर नहीं होगा, स्कैटर का मतलब बिखेर देना होता है, स्लो मोशन यहाँ पर नहीं होगा, तो आंसर आपका पहला हो जाएगा।
बात समझ में आई? तो स्टटर का मतलब रुक रुक करके जो आगे बढ़ रही है, जिसे बहुत परेशानी आ रही है आगे बढ़ने में, ऐसी इकोनॉमी में इंस्टॉलमेंट्स वो रिवाइव कर सके और अपनी ग्रोथ को किक स्टार्ट कर सके। इसके लिए आरबीआई ने क्या किया है, इसको चार पॉइंट का एजेंडा दिया है कि आप ये ये पॉइंट पर काम करें। ठीक है, हिंदी समझ में आ गई यहाँ तक? इवन एज यहाँ तक कि uh, इसने क्या किया है, इसने एक और चीज़ की है that monetary policy would continue to on inflation. Inflation का मतलब होता है महँगाई। कि जो मॉनेटरी पॉलिसीज़ है, इसने कोई चीज़ और भी की है आरबीआई ने, इट का मतलब यहाँ पर आरबीआई से है, आरबीआई ने कोई और चीज़ भी बताई है इसे कि जो मॉनेटरी पॉलिसीज़ होती है, मॉनेटरी पॉलिसीज़ मतलब धन से रिलेटेड, आपके कोष, राजकोष से रिलेटेड जो पॉलिसीज़ होती हैं, आपके पैसे से रिलेटेड जो पॉलिसीज़ हैं, वो इन्फ्लेशन पर आ, कुछ करके रखेंगी, मतलब इन्फ्लेशन की तरफ मूव करके रखेंगी या इन्फ्लेशन की तरफ उसका ध्यान रहेगा। अब इन्फ्लेशन की तरफ किसी चीज़ का ध्यान रहने वाली बात है तो 80 में ढूंढो क्या होना चाहिए। इन्फ्लेशन की तरफ मेरा ध्यान है, इसका मतलब मेरा फोकस इन्फ्लेशन की तरफ रहेगा। बहुत बेसिक सा अर्थ आ रहा है कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है, जो आपके पैसे से संबंधित पॉलिसी है, इनका ध्यान जो है इन्फ्लेशन की तरफ रहेगा, इनका फोकस इन्फ्लेशन की तरफ रहेगा। ये चीज़ आरबीआई ने बताई है। तो आरबीआई ने ये चीज़ बताई, ये चीज़ कही, तो इसके लिए क्या होना चाहिए? इसका झुकाव इस तरफ है? नहीं। इसने रिडीम किसी चीज़ का पूरा फ़ायदा उठाया? नहीं। इसने सजेस्ट किया कि हाँ, सजेस्ट का मतलब बताना होता है, इसने इस चीज़ का सुझाव दिया, इसने इस चीज़ को बताया, ये हो सकता है। रिटर्न का मतलब वापस आना, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो आंसर है हमारा सजेस्ट। ये बात मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि मोस्टली बच्चों को जिन्होंने इस पैसेज को ईमानदारी से अटेम्प्ट किया है, तो उन्हें पहली नज़र में ये पैसेज बहुत भारी लगा होगा, बट वास्तव में इतना भारी है नहीं। इसीलिए मैंने कहा था कि ये पैसेज थोड़ा सा दमदार है। ठीक है, तो पाँच क्वेश्चंस हम फिल कर चुके हैं। तो इसने दैट मीन्स आरबीआई ने ये भी सजेस्ट किया है कि इसकी मॉनेटरी पॉलिसीज जो होती हैं इनका ध्यान इन्फ्लेशन की तरफ रहेगा, महँगाई की तरफ ये चीज़ ज़्यादा फोकस रहेगा। आगे बढ़ते हैं। वाइल कुछ करते हुए, जबकि ये करते हुए क्या एक स्पेल ऑफ पॉलिसी स्टेटस, जो उसका नीतिगत ठहराव है, पॉलिसी का मतलब नीतियाँ होती है, स्टेसिस स्टेटस से रिलेटेड है, ठीक है, जो स्टेटस मतलब नीतियाँ जो होती हैं उनका जो स्थिति है, तो उनकी स्थिति के स्पेल को, स्पेल का मतलब कुछ भी आप ले सकते हैं, ये एक प्रॉपर इकोनॉमी का पूरा का पूरा फ्रेज भी हो सकता है। तो इस चीज़ को सेंटर को दिखाते हुए, इस चीज़ को सेंटर को दिखाते हुए क्या कि एज वन ऑफ द, कि ये मुख्य किसी चीज़ों में से एक है, for the slow down of the, कि जिससे स्लो हो रही है क्या चीज़। अब यहाँ पर इकोनॉमी का पूरा पूरा फ्लो है कि यही एक ऐसी चीज़ है, सेंटर को ये ये दिखा रहा है, आरबीआई जो है सेंटर को दिखा रहा है कि आ, आ, ये सारे चीज़ों में से एक है जिसकी वजह से इकोनॉमी स्लो डाउन हो रही है। तो सबसे पहले हम 83 में देखते हैं कि इकोनॉमी से रिलेटेड कोई वर्ड है क्या, ठीक है, फिर पहले वाले फिल करेंगे। तो 83 में देखो है क्या, हाँ, जिसकी वजह से टैक्स स्ट्रक्चर डाउन हो रहा है, नहीं, इकोलॉजी पर्यावरण नहीं, बैलेंस ऑफ पेमेंट नहीं, आपका क्या है इकोनॉमी जिसकी वजह से डाउन हो रही है। इकोनॉमी पर ही तो बात करते आ रहे हैं हम शुरू से।
तो जिसकी वजह से इकोनॉमी डाउन हो रही है, ये इसके कई चीज़ों में से एक है। अब कई कारणों में से एक होने का सेंस आ रहा है। तो कारणों में से एक के लिए रीजंस रिलेटेड कोई वर्ड होना चाहिए 82 में। देखो 82 में रीज़न है, पूरा पूरा आंसर हो सकता है। सीज़न मौसम का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है, बिलीफ विश्वास का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है और बेनिफिट लाभ का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। तो ये रीजंस में से एक है, उन कारणों में से एक है जिसकी वजह से इकोनॉमी आपकी स्लो डाउन हो रही है। ये चीज़ सेंटर को दिखाते हुए, बताते हुए, तो अब दिखाना बताने का सेंस 81 में है, तो 81 में ढूंढो अब क्या है। ज़रूरी नहीं है कि हम लाइन से ही चलेंगे, हमें वो चीज़ें देखनी है, वो चीज़ें समझनी है जो हमें जल्दी से कवर करा रही हैं पैसेज को, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है स्टेट आरबीआई क्या कर रहा है, गवर्नमेंट को दिखा रहा है। तो शाउट का मतलब गवर्नमेंट पे चिल्ला रहा है, नहीं। स्कोल्ड का मतलब गवर्नमेंट को डांट रहा है, नहीं। गवर्नमेंट को दिखा रहा है, हो सकता है। गवर्नमेंट में आग लगा रहा है, फ्लेम कर रहा है, ऐसा भी नहीं है, आग भड़का रहा है, नहीं। तो क्या कर रहा है, गवर्नमेंट को दिखा रहा है कि आपको अपनी पॉलिसी स्टेटस को थोड़ा चेक करना पड़ेगा, क्योंकि ये वन ऑफ द रीजंस है, मेन रीजंस में से एक है जिसकी वजह से इकोनॉमी डाउन हो रही है। आरबीआई ने कहा इन इट्स एनुअल, इसने अपनी सालाना किसी चीज़ में कहा, तो सालाना तुम तुम्हारे फ्लो में अपने आप ही आ रहा होगा किसी चीज़ की, जब कोई आ, किसी चीज़ पर रिसर्च करता है तो बाद में वो रिपोर्ट देता है उस चीज़ की। तो यहाँ पर रिपोर्ट से रिलेटेड कोई वर्ड आ रहा है। आरबीआई ने अपनी सालाना इस चीज़ में बताया कि, अब किसमें बताया देखो 84, आरबीआई ने अपनी सालाना एजेंडा में बताया नहीं, इसका सालाना एजेंडा तो यहाँ पर नहीं आएगा, अपने सालाना रिजल्ट में नहीं, अपने सालाना कोटा में आरक्षण में नहीं, अपनी सालाना रिपोर्ट में बताया, पूरे पूरे चांसेस है, ठीक है। तो आरबीआई ने अपनी सालाना रिपोर्ट में बताया कि गवर्नमेंट को जो सेंटर है, जो केंद्र है, उसको सबसे पहले क्या करना होगा, क्रैक डाउन करना होगा। क्रैक डाउन का मतलब मजबूत कदम उठाने होंगे, ठोस कदम उठाने होंगे किसी चीज़ को रोकने के लिए। मीनिंग लिख लो, crack down fix phrasal verb है जिसका मीनिंग है किसी चीज़ को रोकने के लिए मजबूत कदम उठाना। तो यहाँ पर आप क्या कह रहे हैं कि आरबीआई ने अपनी एनुअल रिपोर्ट में बताया कि सेंटर को मजबूत कदम उठाने होंगे पहले किसी चीज़ को रोकने के लिए on the twin deficit. Deficit का मतलब घाटा, तो इसका जो दोहरा घाटा हो रहा है ना, एक तो फिस्कल घाटा हो रहा है, राजकोषीय घाटा, घाटा फिस्कल का मतलब राजकोषीय होता है, और एक करंट अकाउंट का जो डेफिसिट है, और जो करंट अकाउंट्स में जो इसका घाटा चल रहा है, इनको रोकने के लिए कि वो मजबूत कदम उठाए। अब 85 में देखो तुम्हारा क्या आना चाहिए, ठीक है। सेंटर को सबसे पहले ये करना चाहिए, सेंटर को सबसे पहले क्या है, आ, ये करने की ज़रूरत है, ये करना चाहिए, नीडेड के पूरे पूरे चांसेस है। गवर्नमेंट ने प्लान कर लिया नहीं, उसने सुझाव दिया कि गवर्नमेंट को करना चाहिए, तो प्लान करना, प्लान कर लिया, ये वाली फीलिंग नहीं है यहाँ पर।
आपको क्या है, गवर्नमेंट चाहती है? नहीं, वो उसे सजेशन दे रही है, अभी तक वो नहीं चाहती, अभी उसने प्लान नहीं किया। फेल्ट का मतलब फील करना होता है, तो नीड का मतलब आवश्यकता। तो आरबीआई क्या कह रहा है, आरबीआई ने नीडेड हमने यहाँ पर फिल किया, आरबीआई ने बताया अपनी एनुअल रिपोर्ट में कि गवर्नमेंट को सबसे पहले ये करने की आवश्यकता है, मतलब मजबूत कदम उठाने की आवश्यकता है। क्या करने के लिए? ट्विन डेफिसिट को रोकने के लिए, मतलब जो दोहरा घाटा इसका हो रहा है इसको रोकने के लिए कदम उठाने चाहिए इसे। ठीक है, तो आवश्यकता का सेंस था इसलिए हमने यहाँ पर नीडेड लगा दिया। डन। पास्ट फॉर्म ही क्यों लगाई? क्योंकि डायरेक्ट इनडायरेक्ट के रूल में तुमने पढ़ा होगा कि जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होती है तो दैट के साथ जब इनडायरेक्ट speech आप बना देते हैं, इनडायरेक्ट नरेशन आप बना देते हैं, तो वहाँ पर अगले में भी पास्ट ही आना चाहिए, इसलिए हमने नीड को पास्ट में रखा, नीडेड रखा। समझ में आ गया? तो इसी के साथ में आपका ये वाला पैसेज भी कंप्लीट होता है। cloze test नंबर टू इस सेट का कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट सेट का करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं और देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में हम कौन सा पैसेज करते हैं। ठीक, हैव अ ग्रेट टाइम।